जब इस राज्य का गठन 1912 में किया जा रहा था तो 1913 का आप गैजेट पढ़ लीजिएगा, जिसमें कुर्मी कम्युनिटी को एसटी की सूची में था। या टाटा का धनबाद में दो ही यूनिट है, टाटा जामाडोबा, टाटा सिजवा, और दोनों यूनिट कुर्मियों की जमीन पर स्थापित है। आपका वो तो अभी शामिल हुआ नहीं है, सत्तर सालों से खुद अपने अधिकार से माने लड़ रहा है, संघर्ष कर रहा है। लेकिन भाई के विषय, अगर झारखंड राज्य की अस्मिता पर आप जाएँ, झारखंड राज्य के अगर अलग आंदोलन पर जाएँ कि झारखंड अलग क्यों हुआ, तो कहीं ना कहीं कुर्मी और आदिवासियों का बहुत बड़ा योगदान है। बहुत बड़ा नहीं, मेरा मानना है एट्टी परसेंट सिर्फ दो कम्युनिटी का योगदान है, बाकी लोग बीस में होंगे, दस में होंगे।
खतियान को लेकर के आप बयान दे रहे हैं या फिर भाषा के आधार पे, लेकिन कल ही रांची में बहुत बड़ी रैली हुई, महारैली आदिवासियों की, वो कुर्मी और कुर्मियों के खिलाफ हुई। उनका कहना है
देखिए, सबसे पहली बात ठीक है, देखिए सबसे पहली बात, जब कुर्मी का विषय आता है तो मैंने स्पष्ट कहा कि जब जब मैं अध्ययन करता जाऊंगा मैं अपने तर्क देना प्रारंभ करूंगा।
में शामिल करने के
सबसे पहली बात है, आज जो जिस प्रकार का माहौल माने आदिवासी और कुर्मी के बीच बनाया माने पैदा किया जा रहा है, उत्पन्न किया जा रहा है, कहीं ना कहीं दुर्भाग्य के विषय। अगर झारखंड राज्य की अस्मिता पर आप जाएं, झारखंड राज्य के अगर अलग आंदोलन पर जाएं कि झारखंड अलग क्यों हुआ, तो कहीं ना कहीं कुर्मी और आदिवासियों का बहुत बड़ा योगदान है। बहुत बड़ा नहीं, मेरा मानना है एट्टी परसेंट सिर्फ दो कम्युनिटी का योगदान है, बाकी लोग बीस में होंगे, दस में होंगे। तो इनका बहुत बड़ा रोल रहा है। लेकिन जो लोग बाहरी शक्तियां इस राज्य में काम कर रही है वो जानती है अगर इन्हें तोड़ दिया जाए तो इस राज्य में शासन आसानी से किया जा सकता है। जहाँ तक कुर्मी का प्रश्न है, सबसे पहला बात, झारखंड एक आदिवासी राज्य है। आज आप मीडिया के लोकतंत्र के माध्यम से मैं ये जानना चाहता हूँ कि अगर किसी राज्य का एक आदिवासी राज्य के रूप में गठन किया जाता है तो आधार क्या होना चाहिए? आदिवासी की जनसंख्या होनी चाहिए। यदि किसी राज्य में आदिवासी की जनसंख्या दस प्रतिशत है, पंद्रह प्रतिशत है, बीस प्रतिशत है, तो क्या उस राज्य को एक आदिवासी राज्य के रूप में गठन किया जा सकता है? शायद संभावना है नहीं। जब इस राज्य का गठन उन्नीस सौ बारह में किया जा रहा था तो उन्नीस सौ तेरह का आप गैजेट पढ़ लीजिएगा, जिसमें कुर्मी कम्युनिटी को एसटी की सूची में था। यानी उनको आधार मानते हैं, उनका पॉपुलेशन लगभग बीस से पच्चीस के आसपास है। उसके बाद कुछ और कम्युनिटी है जैसे घटवार हैं, तो इन पॉपुलेशन को अगर जोड़ दिया जाए तो ये उस समय फिफ्टी परसेंट से प्लस था। तो यानी कोई भी राज्य अगर गठन होता है तो कम से कम उसका पॉपुलेशन फिफ्टी टू सिक्सटी होना चाहिए। तो उस समय जब इस राज्य का गठन हो रहा था उस समय ये जो कुर्मी कम्युनिटी है वो कहीं ना कहीं एसटी की सूची में शामिल थी और उसी को आधार मानकर एक आदिवासी राज्य के रूप में इसका गठन किया जा रहा था। यही नहीं, ये राज्य आज भी अधूरा है क्योंकि हमारे पास नौ दस जिले नहीं है। बंगाल का पुरुलिया, झारग्राम, आपका मयूरभंज, क्योंझर इत्यादि नहीं है। उन राज्यों में आप चले जाएं, वहाँ भी सर्वे करें तो झारखंड राज्य जो बना, बृहद झारखंड बन रहा था, उसका उद्देश्य यही था आदिवासी राज्य के रूप में। तो आदिवासी राज्य का मतलब कम से कम फिफ्टी परसेंट जनसंख्या।
नहीं तो आदिवासियों का तो साफ तौर पर कहना है आप लोग उनका भूमि हरण करने के लिए, उसका अधिग्रहण करने के लिए, हक मारने के लिए आप लोग करते
उनकी राजनीतिक
आपको नहीं लगता कि
हैं।
शक्तियों को छीनने के लिए।
लेट कर दिया आप लोगों ने आंदोलन में?
देखिए, मेरा मानना है आज जब मेरा जन्म नहीं हुआ तो उससे पहले से कुर्मी आंदोलन चल रहा है। दूसरा बात, सबसे पहली बात, ठीक है, लोगों को समझना होगा कि आखिर इस कम्युनिटी को सूची से हटाया क्यों गया। और मेरा मानना है कि कुर्मी का बेटा के साथ साथ पूरे झारखंड स्टेट को, ठीक है, आपके बीच विवाद होना, तर्क वितर्क होना, पक्ष विपक्ष होना, असहमति होना, ये सब चलता रहेगा, लेकिन सच्चाई को जानना होगा। जब 1908 के आसपास, 1907 के आसपास टाटा ने बहुत ज़्यादा संख्या में ज़मीन का अधिग्रहण किया गया। तो उस समय मेरा हिसाब से मानना था अंग्रेज़ों का कि अगर इसी तरह चलता रहे कंपनियों का दौर तो कहीं ना कहीं झारखंड के लोग भोले भाले हैं और इनकी ज़मीनों को सब अधिग्रहण कर लेंगे। तो उस समय चूँकि जो लोग एसटी की सूची में शामिल हैं उनकी ज़मीनों का अधिग्रहण आसानी से नहीं हो सकता है। लेकिन जो कोलियरी क्षेत्र है, आप देख सकते हैं धनबाद और बोकारो जिला, उसमें जो भी कोलियरी क्षेत्र हैं उनमें मैक्सिमम जो ज़मीनें गई हैं उसमें कुर्मी समुदाय की गई हैं। तो एक चालाकी के साथ, एक साजिश के साथ इनको सूची से इसलिए बाहर किया गया था ताकि ज़मीनों को अधिग्रहण करने में आसानी होगी। उसके बाद अगर टाटा की बात करें तो मैं धनबाद से संबंध रखता हूँ। टाटा का धनबाद में दो ही यूनिट है, टाटा जामाडोबा, टाटा सिजवा, और दोनों यूनिट कुर्मियों की ज़मीन पर स्थापित है। तो एक बहुत गहरी साजिश के साथ 1950 में जैसे कुर्मी कम्युनिटी को आदिवासी की सूची से बाहर किया गया, उन्नीस सौ इक्यावन में सिंदरी का प्लांट खड़ा होता है। आप सिंदरी प्लांट को सर्च कर लीजिए, वहाँ हर लाया है पचासी से करोड़ के लागत के साथ, वहाँ कितने लोगों को लाभ मिला है?
उनका तो उनका तो कहना उन्नीस सौ इकतीस में भी आप नहीं थे और उन्नीस सौ तेरह में उन्नीस सौ तेरह में आप ही के नेता जो हैं, कोई नेता थे महतो, वो बंगाल प्रेसिडेंसी में वहाँ पे कोर्ट में, बंगाल कोर्ट में एक हलफनामा देते हैं कि हम एसटी में शामिल नहीं होंगे, हमको एसटी से हटा दिया जाए।
नहीं, उन्नीस सौ उन्नीस सौ तेरह का गैजेट। अच्छा एक बात कहिए, आज ठीक है, ठीक है, उनका देखिए सबसे पहला हम तर्क जब बात की है तो मैं एक ऐसा तर्क प्रस्तुत करके जाऊंगा जिससे कि शायद किसी को आपस में रंजिश का संबंध नहीं होगा।
ये उनका कहना, मेरा नहीं कहना, आदिवासी नेता कहना।
सबसे पहला बात, दो चार व्यक्तियों के माध्यम से आप पूरे समाज को जस्टिफाई नहीं कर सकते हैं। ठीक है, कुछ लोगों ने आ, किसी कारणवश लोभ में अगर इस तरह किया होगा, लेकिन आपको जो वास्तविकता है उसे जानना होगा। दूसरी बात, आज अगर आप देख सकते हैं, और मेरा मानना है कि शायद ये मीडिया के बंधु बेहतर कर सकते हैं। सबसे पहला बात, मैंने ऑल ओवर इंडिया के कुर्मी और झारखंड के टोटमिक कुर्मी को एक करने का मैंने एक दिखाने का प्रयास किया जाता है। तो मैं चाहूँगा कि मीडिया के बंधु पलामू क्षेत्र में ऑल ओवर इंडिया के कुछ कुर्मी समुदाय लोग रहते हैं और टोटमिक लोग तो खैर छोटा नागपुर पठार में बहुत ज़्यादा हैं। तो आप लोग उनका जो जीवन दर्शन है उस पर एक अध्ययन किया जाए और उनके जीवन दर्शन को पब्लिकली सबके सामने रखा जाए कि उनमें कितनी भिन्नता है। बहुत सारी भिन्नताएं हैं, इसलिए टोटेमिक कुर्मी और ऑल ओवर इंडिया कुर्मी में बहुत सारा अंतर है। दूसरी बात, आप देखिए, जब आज ये मांग जो चल रही है, मेरे हिसाब से सेंट्रल की बात है, और सेंट्रल में झारखंड के अलावा बहुत समुदाय हैं, भील हैं, गोंड है, मीना है, और भी बहुत सारे आदिवासी समुदाय हैं। क्या उन्होंने विरोध किया? नहीं किया। अब अगर झारखंड में विरोध किया जा रहा है तो मेरा हिसाब मानना है कि संविधान आखिर क्यों है। संविधान प्रत्येक व्यक्ति को ध्यान में रखकर बनाया गया है। और मैं अभी बत्तीस आदिवासी की मैंने एसटी के सूची में बत्तीस समुदाय शामिल है और कुछ नए जुड़ने जुड़े हैं, शायद तीन या चार, ऑल ओवर दस जुड़े हैं, लेकिन झारखंड में तीन या चार, लोहरा, भोक्ता, तमड़िया इत्यादि। तो अगर आप चलिए अब कुर्मी की बात थोड़ा सा बगल में रखते हैं और हम थोड़ा सा एसटी में जो बत्तीस उन्हीं पर चर्चा करते हैं। पहाड़िया की क्या स्थिति है, बिरजिया की क्या स्थिति है, बिरहरी की क्या स्थिति है। तो मेरा अगर मानना है, जिस प्रकार सेंट्रल की लिस्ट में ओबीसी है, लेकिन जब वो लिस्ट राज्य के पास आता है तो कहीं BC one, BC two, BC three हो जाता है, एमबीसी हो जाता है कहीं आपका। तो ठीक उसी प्रकार अगर आप व्यक्ति को जिंदा रखना चाहते हैं तो सबसे पहले जो बत्तीस आदिवासियों की सूची है उसमें आप जो अति पिछड़े लोग हैं जो हमको लगता है वायलेंट, माने जो लोग कुछ सालों में ख़त्म हो जाएंगे, एक प्राइमेटिव ट्राइब्स के तहत उनको भी देखने का काम कीजिए। तो ठीक उसी प्रकार अगर इनको ऐसा लग रहा है कि कुर्मियों के शामिल होने से, तो उस पर राज्य सरकार को राज्य सूची के लिए समीक्षा करनी चाहिए कि जब सेंट्रल के बाद उसी कुर्मी कम्युनिटी को आदिवासी में शामिल करने के बाद जब राज्य सूची में आएगा तो राज्य में जो मतभेद हो रहा है तो उस राज्य सरकार पर छोड़िए। बाकी सेंट्रल की अगर बात करें तो ऑल ओवर इंडिया में एसटी लोग हैं, कहीं से विरोध नहीं हो रहा है, यानी सिर्फ राज्य में हो रहा है। अतः राज्य सरकार को चाहिए कि राज्य में समीक्षा हो कि कुर्मी के लिए क्या ऑप्शन हो सकता है। देखिए एक बात है, यह लड़ाई इस आंदोलन से लगभग सालों पूर्व की है। हम लोग बत्तीस के खतियान को लेकर निकले थे, हम लोग नियोजन नीति को लेकर निकले थे, लेकिन अगर जब आपका सवाल आएगा तो उसका हम तार्किक उत्तर रख सकते हैं। और तार्किक उत्तर यही है कि जब इस राज्य का गठन किया जा रहा था तो एक बहुत बड़ी आबादी के साथ आदिवासी राज्य के रूप में इसका गठन किया जा रहा था। उस समय तत्कालीन जो सूची थी उसमें कुर्मी शामिल था। उसके बाद उसे सूची से हटाने का रीज़न यही था कि खनिज संपदा, मैक्सिमम जो खनिज संपदा है वह कुर्मी की धरती पर ही। आज उतना नहीं, अगर हम बात करें एच ई सी और हिंडाल्को की, तो मेरे हिसाब से हम लोग काफ़ी आयु हमारी कम है, आप लोग खुद जाके सर्वे कर लें कि मैक्सिमम ज़मीनें किन की है। तो ज़मीन अधिग्रहण, ज़मीन अधिग्रहण करने के कारण ही उनको सूची से बाहर किया गया था।
एक आरोप आप पर भी लग रहा है, आदिवासी लोग लगा रहे हैं कि jairam mahto जहाँ भी कहीं उम्मीद हो, कुछ विद्रोह होता है वहाँ पे जाके कूद जाते हैं खाली, पहले भाषा, फिर खतियान, फिर जैन वाला पहाड़ पे जाके मारंग गुरु, मैंने हर जगह कूद जाते हैं, अपना टांग अड़ा देते हैं।
देखिए सबसे पहला बात
इनका राजनीति अब खत्म है।
नहीं नहीं, सबसे पहली बात है हम लोग का भी उम्र क्या है, यही तो हम लोग स्टार्टिंग कर रहे हैं, हम लोग कभी दांत ठीक से बत्तीस को उगा नहीं है, तो मेरे हिसाब से गलत धारणा दे रहे हैं। और हम लोग तो हमेशा किसी को हम लोग किसी के अधिकार पर हम लोग वार नहीं किए हैं। जहाँ तक मारांग मुरू का प्रश्न है, एक बार मारांग मुरू को फिर से सर्वे किया जाए। मारांग मुरू के आसपास अगर सबसे ज़्यादा गाँव है तो कुर्मियों के गाँव है।
अच्छा, ये चमरा लिंडा जो बोल रहे हैं कि अगर कुर्मी कुड़मी आदिवासी बनने की मांग करते हैं तो पूरे झारखंड में तितली की तरह आदिवासियों को उतार देंगे।
देखिए मेरे हिसाब से ये बहुत ही माने उनका दुर्भाग्यपूर्ण बयान है। गुर्जर लोग आंदोलन किए, जाट लोग आंदोलन किए, पटेल लोग आंदोलन किए, क्या किसी अन्य समुदाय ने उनके खिलाफ जाकर सड़क में आंदोलन किया? नहीं। यानी कोई कम्युनिटी चाहे कोई समुदाय अपने अधिकार को संवैधानिक दायरों में मांग सकता है। हाँ, आप क्या कर सकते हैं, अगर आप असहमत हैं तो आप कोर्ट में जाकर पीआईएल दायर करते हुए, याचिका दायर करते हुए कोर्ट में ये मांग कर सकते हैं। उसके बाद निर्णय लेना, उसको शामिल करना ना करना, ये कोर्ट का विषय रहता है। लेकिन आप एक भी, भारत देश में इतने आंदोलन हुए हैं, सभी समुदाय सभी वर्गों ने किया है, क्या किसी अन्य वर्ग ने उसके खिलाफ आंदोलन किया है? ये शायद झारखंड में ही हो रहा है। और मुझे लगता है अगर वास्तव में वे लोग आदिवासी चिंतक हैं तो उन्हें ये चिंता करना चाहिए कि जब अगला परिसीमन होगा, क्योंकि एक समय इसी भूभाग में कभी सत्तर प्रतिशत आदिवासी हुआ करते थे, आज़ादी के जब हुआ तो उसमें बावन प्रतिशत हुआ करते थे, आज छब्बीस में आए हैं। जब अगला जनगणना होगा, खासकर जातीय जनगणना जो पूरे देश में बात उठ रही है, उसमें क्या स्थिति होगी?
तो अगर वास्तव में अगर आदिवासी चिंतक हैं, कुर्मी, अच्छा आपका वो तो अभी शामिल हुआ नहीं है, सत्तर सालों से वो खुद अपने अधिकार से माने लड़ रहा है, संघर्ष कर रहा है, लेकिन अभी अगर वास्तव में चमरा लिंडा इत्यादि जो भी नेता हैं, या अगर वो आदिवासी चिंतक हैं, हम भी चाहते हैं आदिवासी का भला हो, क्योंकि आज भी शोषित हैं, वंचित हैं, तो सबसे पहले ये सर्वे हो, जब अगला परिसीमन हो तब उनकी जनसंख्या क्या ठहरेगी, क्या उस समय आपका जो ये आदिवासी राज्य के रूप में चिन्हित किया गया है तब वह उस माने क्राइटेरिया में खड़ा उतरेगा कि नहीं उतरेगा, इस पर चर्चा होना चाहिए। परिसीमन होगा ही। आज भले इक्यासी विधानसभा है, लेकिन अब नया जो विधानसभा बना है उसमें एक सौ साठ सीटें हैं, तो एक सौ साठ सीटें क्यों किस लिए रखी गई हैं? आज हो कल हो विधायकों की संख्या बढ़ेगी, तो जब विधायकों की संख्या बढ़ेगी तब आरक्षित सीटों की संख्या क्या होगी, क्योंकि आरक्षित सीट होना यानी उस समुदाय का भागीदारी होना। अब जिस सीट में मान के चलिए अगर एससी समाज दावा करेगा और उसमें अगर एससी समाज के लोग नहीं रहेंगे, क्या सीट उसको आरक्षित दिया जाएगा? नहीं दिया जाएगा। तो इसलिए अगर उनको चिंतन करना है तो जो लोग नष्ट हो जा रहे हैं पहले उन पर चिंतन करना चाहिए कि पहाड़िया लोग कहाँ हैं, असुरी लोग कहाँ हैं, बिरजिया लोग कहाँ हैं, उनकी क्या स्थिति है। बत्तीस में भी जो है मेरा मानना है कि बत्तीसों को भी एक साथ आप नहीं रख सकते हैं। राज्य सूची की अगर बात कही जाए तो जो बत्तीस आज माने और मान के चलिए पैंतीस हो चुके हैं, उनको भी आप एक साथ नहीं रख सकते हैं। अतः संविधान का मतलब है किसी को नुकसान नहीं होना, संविधान का मतलब है सबको अधिकार मिलना। अतः संविधान को यानी सरकारों को सोचना चाहिए कि सभी वर्गों को उनके अधिकार से वंचित ना किया जाए। जहाँ तक कुर्मी का प्रश्न है, वह आरक्षण के लिए नहीं, वह संरक्षण के लिए लड़ रहा है। उसकी लड़ाई संरक्षण की है, क्योंकि अगर आवाज़ वो संरक्षण की आवाज़ नहीं उठाता है तो आने वाले बीस सालों में आप देखिएगा सबसे ज़्यादा अगर जमीन किन्हीं की संकट में आएगी तो कुर्मियों की आएगी। आप देख सकते हैं यहीं आपका जो ये सड़क चौड़ीकरण हुआ आपका और मांझी से जो निकला है, देखिए किनका घर मकान ज़्यादा टूटा है। ये जो आपका रिंग रोड घुमा चारों तरफ, उसमें भी आप देख लीजिए। तो इस ये मसला है, संरक्षण का मसला है, ये लड़ाई आपका अपनी आइडेंटिटी का है, लेकिन लोग इसको थोड़ा सा सिर्फ ले आते हैं, आरक्षण की पॉलिसी में ले आते हैं। तो वहाँ पर
क्या लगता है कि ये कोई मिशनरी भी इसके पीछे है आप लोग क्या?
देखिए इस पर भी अध्ययन करना होगा, चूंकि मुझे जानकारी नहीं है कि आखिर इसको लड़ाने के पीछे किनका हाथ है, लेकिन मैंने जो तर्क रखा आप उस तर्क को खारिज नहीं कर सकते हैं। अगर उन्हें सूची में हटाना, सूची में रहना, आदिवासी राज्य की मांग करना क्यों हुआ था? कम से कम जनसंख्या पचास होनी चाहिए थी, क्योंकि पच्चीस परसेंट अगर मान के चले आज आदिवासियों की संख्या इस राज्य में पच्चीस परसेंट है, अगर पच्चीस परसेंट को आधार मानकर अगर किसी आदिवासी राज्य का निर्माण किया जाए तो ये संभावना नहीं है। कम से कम जनसंख्या पचास साठ के आसपास होनी चाहिए, तभी ये संभावना है। यानी अगर आपको राज्य सूची, अगर राज्य में ये डर लग रहा है तो जिस प्रकार B C one, B C two, B C three, अगर इसमें आपको डर लग रहा है, पहला बात मैं कहूँगा ये आरक्षण की नहीं संरक्षण की लड़ाई है, तो आप उसके लिए राज्य सरकार को एक गहन समीक्षा करनी चाहिए। और हम तो कहेंगे कि प्राइमेटिव ट्राइब्स का भी एक अलग कॉलम राज्य में रखे और उसमें जो लोग विलुप्त हो जा रहे हैं उनको आप कम से कम सुरक्षित करने का कार्य करें।